तो आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ पनीर का paratha. मेरा तबीयत थोड़ा ठीक नहीं था, इसलिए वीडियो आने में लेट हो गया। अभी भी तबीयत उतना अच्छा नहीं है, तो अगर आवाज़ में आपको प्रॉब्लम लगे तो उसे इग्नोर कीजिएगा और वीडियो पे ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहले मैंने लिया है आटा, और आटा को आपको लगा लेना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के लगाना है। आपको डो यहाँ पर लूज रखना है। आप किसी भी चीज़ का paratha बनाते हैं ना, चाहे वो गोभी का paratha है, आलू का paratha हो, मूली का paratha हो, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप डो तैयार करें ना तो थोड़ा लूज तैयार करें। तो आप देख ही रहे हैं मैंने आटा लगा लिया है, लूज रखा है, इसे ढक के छोड़ देंगे ताकि आटा थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है 200 ग्राम के करीब पनीर, और इसे मैंने हाथों से अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अगर आप हाथ का यूज़ करना नहीं चाहते हैं तो आप पोटैटो मैशर से भी मैश कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हम कुछ ऐड करेंगे इंग्रेडिएंट्स, जिसमें मैंने डाला है दो बारीक कटा हुआ प्याज मीडियम साइज का, तीन से चार हरी मिर्च बारीक कटी हुई। अगर आप तीखा नहीं खाते हैं तो इसे इग्नोर करें। थोड़ा सा धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ, एक चम्मच शेजवान चटनी, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो इसे स्किप बिल्कुल भी ना करें। नमक डालेंगे स्वादानुसार। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये स्टफिंग ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप सैंडविच में भी फिल करके बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। इधर आधा घंटा हो गया है आटा लगाए हुए, तो एक बार मसल लेते हैं ताकि आटा पूरा सॉफ्ट हो जाए। तो देख ही रहे हैं आटा लगाना कितना आसान हो जाता है, और मैंने आटा कितना लूज रखा है। तो इसी तरह से आप कोई भी स्टफिंग वाला paratha बनाए ना तो आटा इसी तरह का लगाएं। उसके बाद अब हम लेंगे आटा का छोटा सा टुकड़ा, जिसे हम लोई बोलते हैं, और इस तरह से हाथों से घुमा घुमा कर गोल करेंगे। उसके बाद इसे सूखे आटों में डिप करेंगे। इस तरह से अच्छी तरह से आपको डिप करना है सूखे आटों में, और अंगूठे की सहायता से आपको कटोरी का शेप देना है इस तरह से, ताकि आप इसके अंदर स्टफिंग फील कर सकें। और उसके बाद इसमें डालना है स्टफिंग। तो मैं बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ स्टफिंग, तो मैंने यहाँ पर तीन चम्मच के करीब स्टफिंग ऐड करा है। अगर आप नहीं बेल पाते हैं ना paratha, तो आप कम स्टफिंग ऐड करें। आप देख रहे होंगे मैं इसमें भरते जा रही हूँ, स्टफिंग भरते जा रही हूँ। मैं बोलूँगी आप थोड़ा कम ऐड करें, नहीं तो फट जाता है paratha. तो मुझे फटा हुआ से कोई बहुत ज़्यादा इशू नहीं है, नॉर्मली मैं ये बात बता रही हूँ। तो सबसे ज़्यादा लगता है कि paratha अच्छा होना चाहिए, टेस्टी होना चाहिए। जब paratha में स्टफिंग कम होता है ना तो फिर आटा का टेस्ट आता है तो मज़ा नहीं आता है। तो जब भी आप स्टफिंग फील करके paratha बनाए ना तो भर भर के स्टफिंग फील करें, चाहे paratha थोड़ा बहुत फट भी जाए कोई बात नहीं है। तो देखिए रहे ये तैयार हो गया। अगर आपको कटोरी का शेप देने नहीं आता तो मैं एक और बता देती हूँ। तो आपको आटा का एक और छोटा सा टुकड़ा लेना है, उसे पूड़ी से थोड़ा बड़ा साइज बेलना है और उसके ऊपर रखना है स्टफिंग। और फिर आप जैसे मोमो बनाते हैं ना, ठीक उसी तरह से आपको इस तरह से चून करते हुए इसे पैक करना है। बहुत ही ज़्यादा इजी है। तो अगर आपको पहला वाला नहीं बनाने आता है ना तो ये आसानी से बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा इजी है। अगर आप पहली बार बना रहे हैं स्टफ paratha तो आप बना सकते हैं। तो इस तरह से ऊपर का छोटा सा टुकड़ा निकाल देंगे, ये भी बनकर रेडी हो गया। एक और मैं आपको तरीका बता देती हूँ, जो बैचलर लोग हैं ना, बाहर रहते हैं, नहीं बनाते हैं ज़्यादातर खाना, अगर उनको भी स्टफ paratha खाने मन है ना तो बना सकते हैं। काफ़ी इजी प्रोसेस है ये थर्ड नंबर वाला। तो आपको जैसे आप रोटी बनाते हैं ना, ठीक उसी तरह से आपको बनाना है। बीच बीच में आपको, क्योंकि मैंने यहाँ पर डो रखा हुआ है थोड़ा लूज, तो बीच बीच में आपको सूखा आटा लगा लेना है और रोटी की तरह आपको बेल लेना है। इसी तरीके का एक और सीट आपको तैयार करना है और उस सीट के ऊपर आपको इस तरह से स्टफिंग को रख देना है और अच्छी तरह से फैला देना है। थोड़ा थोड़ा छोड़कर आपको बाकी सारे जगह में स्टफिंग को फैला देना है। आप देख ही रहे हैं किस तरह से। और दूसरी सीट को इसके ऊपर रख देना है और इसके किनारों को ना चिपका देना है अच्छी तरह से। बहुत ही ज़्यादा इजी प्रोसेस है। तो ये प्रोसेस से आप paratha बना सकते हैं इजली। और उसके बाद में इसके ऊपर डालेंगे सूखा आटा। आप चाहे तो इसे पूरा का पूरा लेकर और सूखे आटे में डिप करके कर सकते हैं। मुझे ये प्रोसेस ज़्यादा इजी लगा, इसलिए मैं ऊपर ही थोड़ा-थोड़ा छिड़क दे रही हूँ। तबीयत वैसे भी मेरा सही नहीं है। और उसके बाद हल्के हाथों से इसे बेलेंगे उलट पलट के। तो ये तीन तरीके से मैंने बता दिया, आपको जो इजी लगे ना आप वैसे paratha बना सकते हैं। उसके बाद इसे सेक लेंगे। तो सेकने का तरीका वही होता है। तो आप देख ही रहे हैं ना, मैंने इसे बेल लिया है, फटा बिल्कुल भी नहीं है। तो काफ़ी इजी होता है ये प्रोसेस, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। उसके बाद चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस के तरफ। तो अब लेंगे हम तवा। तवा को ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे। ज़्यादा गर्म करने से क्या होता है ना, paratha चिपक जाता है। पहला paratha स्पेशली चिपक जाता है। तो paratha को डालेंगे, थोड़े देर के बाद उसे पलट के उसके ऊपर तेल लगा देंगे, नीचे की तरफ भी तेल लगा देंगे पलट के। और पलटते हुए आपको मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे सेक लेना है। बहुत ही इजी प्रोसेस है। तो अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आता है ना तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें और अंत में खाइए पीजिए मज़े कीजिए। Okay bye.